दोस्तों बल्कम बेक टो मैं चैनल तो चलिए आज हम बनाते हैं गोबी की सबजी जो खाने में बहुत जादा स्वादिश लगी कि साथी साथ एकदम देशी स्टैल में बनकर तयार होगी सबसे पहले हम गोबी को अच्छे से साफ कर लेंगे देख लें गोबी में बहुत अच्छे से साफ हो जाएगी अब हम मटर चील लेते हैं और आलू भी चील काट कर तयार कर लेंगे अब हम मसाला पीसेंगे मसाला मैंने सिलपर पीसा है इसमें प्याज अद्रक लहसन खड़ी धनिया और खड़ी मिर्च को मैंने बहुत अच्छे से पीस लिया आप लोग बढले के मसाली किसी अपको साफ तृज अब बनाते हैं कडाई में तेल लेकर जीर डालेंगे और पिसा हुए मसाला कर देंगे इसमेह भी भाड़ी मिर्च पहले डाल रखी है तो आब इसमें पेसिक मसाल utilizz व्म कल बकार लेंगे आलू तो बहुत हुए हमारी अभण दोएम वो आदी वैसे भी पकी जाएगी तो अब हम इसमें अभी नहीं डालेंगे उसको जब आलू हलका पक जाएंगे उसके बाद में हम इसमें गोबी एट करेंगे और गोबी को भी अच्छे से डाल कर पका लेंगे उसके बाद में जब गोबी हमारी अच्छे से में बहुती जादा स्वादिश लगती है और आप भी से बना कर एक बार जरूर ट्राइए करें एक बार सिल्क और किसे हुए मसाली की सब्जी जरूर बनाए और मेरी रैस्पी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं नेक्स वीडियो और मेरे घुले मेरे जयो मेरे थाय刊S क拜ुँ Тут बनाए Yeah ॉयोो Μेरे बनातश हो 님 प्यान है बा靜र मेरे रार मेरे करो हो मेरे किसे भीज़ हो और दो मेरे बाWestस हो मेरे रहें घुले है। ऱमेरे हो मेरा सथ्ता लऑ्ती है। झाह भाईव सक्मेर्शई कमें पहें सहें। दॅम